हाई फ्रेंड्स और विडियो और आज आप सभी के लिए फिर से मैं लेके आरों एक बहुत ही बड़िया सेटिंग जिसकी मदद से आप अपने फोन के बॉटम में भी श्टेट्स बार इनेबल करवा सकते हैं लाइक कुछ इस तरह से और वह भी दोस्तों बिलकुर एंडुए 9.0 पाई की तरह तो कैसे सेटिंग्स को फीचर को इनेबल करना है तो चले फिर इस वीडियो में हम देखते हैं तो गाइस इस तरह की बड़िया अप्लिकेशन या तो आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी या फिर आपको गूगल पे अवेलबल मिल जाएगी तो मैंने दुस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा आप डिर्क लिए वहां से डाउनोड कर सकते हैं और अपको प्लेशन पर दिखा जाता हूं जिसका नाम है बॉटम कुइक सेटिंग तो आपको से डाउनोड करना है बहुत ही कम साइज है इसको इसको इस्टॉल कर लेना है तो दोस्तों सोची कई लोग क्या होता है कि टॉप में जो स्टेट अबार होता है उनका वहां तक ह प्रमिशन देनी है तो हमें start as running करना है और इस पर क्लिक करने के बाद यहां पर display over other apps पर क्लिक करना है तो यह दोस्तों एक प्रमिशन हो गई है और जैसे आप इसे enable करते है तो बहुत ही simple है अगर आप देखेंगे नीचे की तब तो midpoint आ चुका है जिस पर दूस्तों आपक क्लिक करके यहां पर दोस्तों पूल अप करते है तो इस तरह आपको जो एक status भार मिलेगा जो कि android 9.0 की तरह लगता है और अगर आप इसे पूर देखेंगे तो यहां पर आपको कार इस काफी साइज चीज़ें मिल जाती है जैसे कि टॉगर ब्राइटनेस कंटोलर और तो यहां पर प्राइम में दे रखा उसके बाद कस्टमाइज स्लाइडर दोस्तों यह क्या है कि अगर आप देखें मीडिया वॉल्यूम अगर आप किसी पर भी क्लिक करते है और फिर पुल अप करते है तो दोस्तों जो है वह आपका जो एड़ हो जाएगा अब आप दोस् status bar में कितनी layout रखते हैं जैसे कि आपके जो उपर का status bar होता है उसी तरह से आप इसे भी customize कर सकते हैं जैसे कि number of columns में बढ़ा देता हूं तो यहां पर जो status bar है उसकी जो column है देख सकते हैं कितनी ज्यादा बढ़ गई है इसी तरह से आप इसमें काफी कुछ add करके उन्हें यूज कर सकते हैं तो दोस्तों यहां पर कोई भी setting ना छेड़े और दोस्तों सबसे अच्छी बात इस application गी है कि आप इसको किसी भी अपने फोन फीचर में यानि कि किसी भी application में on कर सकते हैं और काफी बढ़िया से वर्क करती है अगर आप देखेंगे तो brightness control है वह बहुत ही बढ़िया से हो रही है साथ ही आपको यहां पर कुछ और फीचर मिल जाते हैं जिन्हें आप यूज कर सकते हैं अब आपके फोन में दो द तो solve हो जाएगी तो गैस बस इस वीडियो में इतना ही और अगर आपको यह application अच्छी लगी तो इस वीडियो को like करना and don't forget to like and subscribe so guys thanks for watching